हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Students Life में। तो काफ़ी लंबा इंतज़ार करने के बाद फाइनली जो है cbse की तरफ से Term 1 की जो Datesheet है क्लास टेंथ की और ट्वेल्थ की निकाल दी गई है। चलिए जानते हैं कि कौन-कौन से दिन कौन-कौन से सब्जेक्ट्स के एग्जामिनेशन हैं। यहाँ पे सिर्फ मेजर सब्जेक्ट्स के यहाँ पे Datesheet से निकाली गई है, जो भी वोकेशनल सब्जेक्ट्स हैं या फिर जो हम बोल सकते हैं माइनर सब्जेक्ट्स हैं उनकी यहाँ पे Datesheet नहीं है। फिलहाल जो आपके मेजर सब्जेक्ट्स हैं जो कि आप लोग के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो उन सब्जेक्ट्स के हम यहाँ पे डेट को देखते हैं। ओके, जब भी माइनर सब्जेक्ट्स की जो भी Datesheet आएगी तो वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। फिलहाल अभी जो cbse ने है वो मेजर सब्जेक्ट्स की Datesheet निकाली है, जो मेन सब्जेक्ट्स आपके हैं। तो एग्जामिनेशन मेन सब्जेक्ट्स का स्टार्ट हो रहा है 30 नवंबर से। 30 नवंबर को पहला पेपर होना है सोशल साइंस का। ओके, इसके बाद अगला एग्जामिनेशन है सेकेंड ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर को, जो कि है साइंस का। नेक्स्ट थर्ड दिसंबर को है होम साइंस का। होम साइंस जिनका होगा तो उनकी एग्जामिनेशन होगी, जिसका नहीं होगा तो फिर आगे वो 4 दिसंबर को उनकी इनकी एग्जामिनेशन होनी है। तो यहाँ पे देखा जाए तो दो तारीख को साइंस का और सिर्फ एक दिन का ही गैप दिया गया है और 4 दिसंबर को मैथ्स का एग्जामिनेशन हुआ है। तो दो मेन सब्जेक्ट साइंस और मैथ्स का जो एग्जामिनेशन है वो काफ़ी जल्दी जल्दी यहाँ पे लिया गया है। तो ये स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा सा मुसीबत हो सकता है। नेक्स्ट, इसके बाद अगला जो एग्जामिनेशन है वो है 8 दिसंबर को, जो कि है कंप्यूटर एप्लीकेशंस का। नेक्स्ट आगे 9 दिसंबर को है हिंदी कोर्स ए और हिंदी कोर्स बी। तो जिनका भी कोर्स ए है उनका कोर्स ए का एग्जामिनेशन होगा, जिनका बी है तो बी, बी का होगा। लेकिन यहाँ पे जो Datesheet निकाली गई है यहाँ पे एक चीज़ समझ में नहीं आ रही है कि आखिर क्या सोच के साइंस और मैथमेटिक्स की जो भी यहाँ पे Datesheet रखी गई है वो लगातार रख दी गई है, जबकि ये दोनों मेन सब्जेक्ट्स हैं और इन सब्जेक्ट्स के बीच में गैपिंग सिर्फ एक दिन का रखा गया है। और साथ ही साथ इंग्लिश की जो एग्जामिनेशन है वो है 11 दिसंबर को, तो ये हमारी जो है लास्ट सब्जेक्ट हो जाती है जो कि मेन सब्जेक्ट्स होगा। इसके बाद यहाँ पे कुछ कुछ आप देख सकते हो कि कुछ नोट्स दिए गए हैं, तो इसको फटाफट हम पढ़ लेते हैं क्या दिखा गया है। सो, इसमें दिया गया है कि Datesheet of minor subjects will be provided to the school separately. तो जो माइनर सब्जेक्ट की जो Datesheet है वो स्कूलों की तरफ से दी जाएगी, ना कि वो आपको cbse निकाल के देगी, ठीक है। तो जो माइनर सब्जेक्ट के भी जो भी माइनर सब्जेक्ट्स हैं उनकी जो Datesheet है वो cbse नहीं निकालेगी, वो स्कूल ही तय करेंगे कि कब कौन से दिन एग्जामिनेशन होने हैं, ठीक है। और ये जो Datesheet है वो सत्रह नवंबर से उनकी एग्जामिनेशन होंगी माइनर सब्जेक्ट्स की। और जो मेन सब्जेक्ट की जो एग्जामिनेशन हो रही है, जैसा कि अभी मैंने आप लोग को ऊपर में ही बताया, वो है 30 नवंबर को, जो कि है सोशल साइंस का, ठीक है। और इसमें आप नोट्स में जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसको आप पढ़ सकते हो, जो भी इंस्ट्रक्शंस है। जैसे पहले भी मैंने आप लोगों को बताया था कि पहले क्या था कि 15 मिनट समय दिया जा रहा था क्वेश्चन पेपर पढ़ने का, वो अब अब बढ़ाकर 20 मिनट कर दिया गया है। और जो एग्ज़ामिनेशन शुरू होगा वो है साढ़े ग्यारह बजे से पहले साढ़े दस बजे से शुरू हो रहा था। तो ये सब सारी चीज़ें अपने पिछले वीडियो मैंने आप लोग को ऑलरेडी बताया हुआ है। और जो एग्जामिनेशन होगा वो 90 मिनट का होगा। सो, आज के लिए बस इतना ही। अगर किसी तरह का कोई भी प्रश्न होगा तो वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। और क्लास ट्वेल्थ का अगर आपको Datesheet Download करना होगा या फिर टेंथ का, तो डिस्क्रिप्शन पे लिंक दिया हुआ है, उस पर क्लिक करके आप Datesheet को डाउनलोड भी कर सकते हैं।